भारत चीन विवाद के बाद भारती सेना है काफी आक्टिव हो गई हैं प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने पहले ही एलान किया था कि देश की सुरक्षक ले जल तल और वायू सेना जरुरत पढ़ने पर कोई भी कारवाई कर सकती है इसी बीच भारती वायू सेना प्रमुक एयर चीफ मार्शल आरके एस बदोरिया ने चीन को चेतावनी दी है उन्होंने कहा है कि देश की संप्रभुता की रक्षा के लिए और दुश्मनों को जवाब देने के लिए सेना तयार भी है और तैनाद भी है दरसल वायू सेना के एयर चीफ मार्शल आरके इस बदोरिया शनिवार को हैदराबाद स्थित अकैडमी फॉर कंपाइंड में पासिंग आउट परेड में शामिल होने पहुंचे थे जहां उन्होंने पासिंग आउट परेड के दोरान वायू सेना के जवानों को संबोधित किया सबसे पहले उन्होंने एलेसी पर चीनी सैनिकों से जड़प में शहीद हुए भारती सैनिकों को शरधांज ली दी साथ ही साथ उन्होंने कहा कि गलवान घाटी में शहीद हुए जवानों की शाहदत बेकार नहीं जाने देंगे उन्होंने कहा LAC पर हर हालात को संभालने के लिए हम पूरी तरह से तयार है उन्होंने बताया कि भारत शांती से सभी मुद्दों को सुलजाना चाहता है लेकिन हमारी सेना किसी भी आक्रमक्ता का जवाब देने के लिए भी तयार है अल एफोर्ट्स और एंड़ वे तो एंशूर बता दें कि सीमा तनाव को देखते हुए एरचीफ मार्शल आरके एस बदौरिया वायू सेना की तयारियों का जायजा लेने के लिए दौरे कर रहे है दो दिनों में उन्होंने ले और श्री नगर के दौरे किये इस दौरान उन्होंने तयारियों के संबन में पूरी जानकारी ली बरहाल आज आयोजित हुई पासिंग आउट परेट के साथ भारतिय एयर फोर्स को 123 जाबाज मिले हैं जिनमें 19 महिला अफसर शामिल है एयर शीफ मार्शल ने पासिंग आउट परेट को सलामी दी वहीं करोना वाइरस संकट के मद्दे नजर इत्याहास में पहली बार किसी पासिंग आउट परेट में कैड़िट्स के माता पिता अभी भावक शामिल नहीं हो पाए हैं वीडियो डेस निउस्ट्राइक डॉट कॉम ऐसी वीडियो के लिए बने रहे हैं निउस्ट्राइक डॉट कॉम पे और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहें तो हमाया चानल लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पे देख रहें तो हमाया पेज को लाइक फॉलो जरूरूर।